हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे zerodha kite app में share kaise sell kare. यदि आपने डिलीवरी में शेयर खरीदे हैं तो उनको कैसे बेचा जाता है, यदि आपने इंट्राडे में शेयर खरीदे हैं तो उनको कैसे बेचा जाता है, और शेयरों को मार्केट प्राइस में कैसे सेल किया जाता है, लिमिट में कैसे सेल किया जाता है, ये भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हमने यहाँ पे zerodha kite एप्लीकेशन को ओपन कर रखा है। यदि आपके पास में इसमें Demat Account नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका अकाउंट ओपनिंग लिंक दिया गया है, डायरेक्टली आप अपना Demat Account ओपन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा Demat Account है, सबसे कम ब्रोकरेज चार्जेस आपको इसमें देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको Demat Account को ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद में आपको जैसे ही होम पेज पे आने के बाद में सबसे पहले आपको पोर्टफोलियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, क्योंकि आपने जो भी शेयर खरीदे होते हैं दोस्तों वो आपको यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो में ही देखने को मिल जाते हैं। यदि आपने डिलीवरी में कोई भी शेयर खरीदे हैं तो वो आपको यहाँ पे होल्डिंग्स वाले ऑप्शन में देखने को मिलेंगे, और यदि आपने इंट्राडे में कोई भी शेयर खरीदा है जो आपको यहाँ पे पोजीशन वाले ऑप्शन में देखने को मिल जाते हैं। तो हमने यहाँ पे डिलीवरी में शेयर खरीद रखे हैं, उनको हम सेल करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे होल्डिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, और यदि आपने इंट्राडे में कोई भी शेयर खरीदा है तो आपको पोजीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पे होल्डिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। इस पे क्लिक करने के बाद में सबसे पहले दोस्तों आपने कितना रुपया इन्वेस्ट किया है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट किया है और करंट वैल्यू उनका क्या चल रहा है वो आपको ऊपर में शो करने को मिल जाता है। यदि आप zerodha का Demat Account यूज करते हैं तो आपको इस तरीके से देखने को मिल जाता है। प्रॉफिट एंड लॉस आपको इसके नीचे में देखने को मिल जाता है। आपके पास में जो भी Demat Account है उसमें भी आपको पोर्टफोलियो के सेक्शन में ही देखने को मिलेगा। आपको अपना इन्वेस्टमेंट वैल्यू और जो भी आपको प्रॉफिट एंड लॉस रहेगा, यदि आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आपको ग्रीन कलर में देखने को मिलता है, और यदि आपको लॉस हो रहा है तो वो आपको रेड कलर में माइनस में देखने को मिल जाता है। यदि आप अपने शेयरों को सेल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको दोस्तों, यदि आपने एक से ज़्यादा शेयर खरीद रखे हैं, यदि आपके पास में बहुत सारे शेयर है तो आपको यहाँ पे ऊपर में सर्च का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। आप यहाँ से डायरेक्टली सर्च करके किसी भी स्टॉक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। यदि आपके पास में थोड़े से शेयर है तो आप डायरेक्टली उनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर स्लाइड किया, उसके बाद में हम यहाँ पे इनमें से कोई भी शेयर है वो सेल करना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे अपना एसबीआई का शेयर है उसको सेल करना चाहते हैं। तो सेल करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले जिस भी स्टॉक्स को आप सेल करना चाहते हो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि हम यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का शेयर है वो सेल करना चाहते हैं तो आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया वाले स्टॉक्स पे क्लिक करना है। हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं, आपने जो भी स्टॉक्स खरीदा है इस, उसको आपको इसी तरीके से सेल करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे सेल का ऑप्शन नहीं भी देखने को मिलता है तो कोई बात नहीं है, आपको यहाँ पे एक एग्जिट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस एग्जिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे एग्जिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपके सामने इसका सेलिंग डैशबोर्ड है वो ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन सबसे ऊपर में देखने को मिलते हैं, एनएसई और बीएसई। आपने एनएसई में ही स्टॉक्स खरीदा है तो डायरेक्टली आपको एनएसई का ऑप्शन ही देखने को मिल जाता है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्वांटिटी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपने जितना भी क्वांटिटी खरीदा है उसमें से आप जितनी भी क्वांटिटी सेल करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। ज़रूरी नहीं है कि आपने 100 क्वांटिटी खरीदी है और आप उसको 100 को ही सेल करना चाहते हो। आप चाहो तो यहाँ पे 50% क्वांटिटी भी सेल कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पे जैसे कि 10, 20, 30 क्वांटिटी भी सेल कर सकते हो। आप चाहो तो पूरी की पूरी क्वांटिटी भी सेल कर सकते हो। तो हमने यहाँ पे टू क्वांटिटी एंटर कर दिया है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे प्राइस वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है, फिलहाल यहाँ पे एंटर नहीं कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप का ऑप्शन दिया गया है, आपको यहाँ पे इंट्राडे और लॉन्ग टर्म का ऑप्शन दिया गया है। यदि आपने कोई भी शेयर इंट्राडे में खरीदा है, यानी आपने आज खरीदा है और आज ही उसको बेचना है, वो आपको इंट्राडे माना जाएगा। और यदि आप आपने कोई भी शेयर पाँच दिन पहले, दस दिन पहले, एक दिन पहले खरीदा है और उसको आप बेचना चाहते हो, उसके बाद में वो आपका लॉन्ग टर्म माना जाएगा। तो हमने यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इसको खरीदा था और हम इसको सेल करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे में टाइप का ऑप्शन दिया गया है। टाइप वाले में आपको एक मार्केट का ऑप्शन दिया गया है, लिमिट का दिया गया है, स्टॉप लॉस का दिया गया है और स्टॉप लॉस मार्केट का दिया गया है। दो ऑप्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यदि हम इसको सेल करना चाहते हैं। एक हमारे पास में मार्केट का ऑप्शन दिया गया है दोस्तों। मार्केट वाले ऑप्शन पे यदि हम क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे प्राइस एंटर करने का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, क्योंकि हम मार्केट प्राइस में इसको सेल कर रहे हैं। मार्केट प्राइस में जो भी अभी फिलहाल मार्केट में प्राइस चल रहा है, जैसे कि 496 रुपये के समथिंग प्राइस चल रहा है, इस प्राइस में हमारा जो स्टॉक है वो सेल हो जाएगा। और यदि हम यहाँ पे लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है, तो लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में हमारे को एक ऑप्शन मिल जाता है कि हम अपनी मर्जी से कोई भी लिमिट है वो यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। जैसे कि फिलहाल यहाँ पे स्टॉक्स है वो चल रहा है 496 पॉइंट समथिंग चल रहा है, तो हम यहाँ पे कोई भी लिमिट सेट करना चाहते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे कोई भी लिमिट यहाँ पे हम जिस भी लिमिट पे हम बेचना चाहते हैं, फिलहाल जैसे कि हम यहाँ पे 500 रुपये में इस स्टॉक्स को बेचना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे अपना प्राइस है वो एंटर कर सकते हैं। पहले आपको यहाँ पे लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, फिर आप यहाँ पे प्राइस में अपना प्राइस है वो एंटर कर सकते हैं। जैसे ही आपने अपना प्राइस एंटर कर दिया है, उसके बाद में आपको स्वाइप टू सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने यहाँ पे स्वाइप टू सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक किया दोस्तों, आपको यहाँ पे सी ऑथोराइज करना होगा, यानी आपके पास में CDSL द्वारा जो भी टी पिन आपको दिया गया है उनसे पहले आपको वेरीफाई करना होगा। दोस्तों हमने पिछले वीडियो में अपने आपको सीडीएसएल से टी पिन कैसे जनरेट किया जाता है इसका प्रोसेस बताया था, उस वीडियो को आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे टी पिन एंटर करने के लिए कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको कंटिन्यू टू सीडीएसएल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको सीडीएसएल द्वारा प्रोवाइड किया गया जो भी टी पिन है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और उसके बाद में आपको वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है और आपको वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। हमारा जो ऑथोराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो चुका है दोस्तों। आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है और अब आप है जो अपना जो भी स्टॉक है उसको आप सेल कर सकते हैं। तो आपको टी पिन नहीं जनरेट करना आता है, किस इसका क्या प्रोसेस रहता है वो हमने पिछले वीडियो में बताया है, उसको आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों जैसे ही आपने लिमिट में कोई भी ऑर्डर लगाया है, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा फाइव हंड्रेड रुपी में हमने कोई भी स्टॉक है वो सेल किया है एसबीआई का, जिसका प्राइस फिलहाल आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है फोर हंड्रेड नाइन्टी सिक्स रुपये के समथिंग प्राइस चल रहा है। तो हमारा ऑर्डर है वो सक्सेसफुली कंप्लीट तभी होगा जब इसका प्राइस फाइव हंड्रेड रुपी है वो टच करेगा। तो हमारा ऑर्डर अभी फिलहाल पेंडिंग में है। पेंडिंग ऑर्डर को देखने के लिए आपको यहाँ पे नीचे में ऑर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस ऑर्डर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऑर्डर पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक ओपन ऑर्डर देखने को मिल रहा है, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओपन ऑर्डर है ये, जब भी ओपन ऑर्डर सक्सेसफुल होगा तो हमारे एग्जीक्यूट में चला जाएगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पे जो प्राइस एंटर किया है फाइव हंड्रेड रुपी एंटर किया है और जब भी प्राइस फाइव हंड्रेड रुपी आएगा हमारा ऑर्डर है वो सक्सेसफुली सेल हो जाएगा। ये होता है दोस्तों लिमिट प्राइस में हमें कैसे सेल करना है। यदि आप मार्केट प्राइस में किसी भी शेयर को सेल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको वापस से आपको अपने पोर्टफोलियो में आना है और पोर्टफोलियो में आने के बाद में दोस्तों जैसे कि हम यहाँ पे अपना कोई भी एक स्टॉक है, हमारे पास में एक आरसीएफ कंपनी का एक स्टॉक है, हम इसको सेल करना चाहते हैं तो इसके ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही हमने आरसीएफ के ऑप्शन पे क्लिक किया उसके बाद में आपको यहाँ पे एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको मार्केट प्राइस का जो ऑप्शन दिया गया है दोस्तों इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पे प्राइस वगैरह एंटर है वो नहीं करने का ऑप्शन मिलता है। तो आपको यहाँ पे स्वाइप टू सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने यहाँ पे स्वाइप टू सेल के ऑप्शन पे क्लिक किया हमारा शेयर है वो सक्सेसफुली आपके सामने कंप्लीटेड हो चुका है। तो इस तरीके से किसी भी स्टॉक्स को यदि आप बेचना चाहते हो, मार्केट प्राइस में सेल करना चाहते हो तो आप इंस्टेंट उसको सेल कर सकते हो। आपने यहाँ पे देखा हमारा जो ऑर्डर है वो हमारे, आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्जीक्यूट वाले ऑप्शन पे आप लोग देख सकते हैं हमने जो भी शेयर बेचा है वो फिलहाल आरसीएफ कंपनी का 86.25 रुपये के समथिंग हमने इसको सेल किया है। और अभी हमारे पास में एक ओपन ऑर्डर चल रहा है वो है एसबीआई का, जो हमने अभी फिलहाल सक्सेसफुली सेल नहीं किया है, हमने इसमें लिमिट एंटर किया है। यदि हम चाहें तो इस स्टॉक्स को हम मॉडिफाई कर सकते हैं ओपन ऑर्डर में आके। दोस्तों कोई सा भी आप Demat Account यूज करते हैं उसमें आपको ऑर्डर का सेक्शन देखने को मिलता है, उसमें आपको पेंडिंग ऑर्डर का ऑप्शन देखने को मिलता है, उसमें भी आप लोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप लोगों के पास में zerodha ही है आप zerodha यूज़ करते हैं, कोई सा भी यूज़ करते हो आपको इसी तरीके से आपको देख ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। यानी प्रोसेस इसी प्रकार से सेम ही रहता है। आपको यहाँ पे यदि आप ओपन ऑर्डर को आप मॉडिफाई करना चाहते हो, जैसे कि हमने लिमिट ऑर्डर लगाया है, इसको हम मॉडिफाई करना चाहते हैं तो इस पर आपको स्टॉक्स पे आपको क्लिक करना है और आपको मॉडिफाई का ऑप्शन दिया गया है। मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हम इस ऑर्डर को मार्केट प्राइस में सेल कर सकते हैं या फिर अपनी लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं या फिर डिक्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे कैंसिल का ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ से आप लोग कैंसिल भी कर सकते हैं यदि आपको लगता है कि इसको हम मार्केट प्राइस पर बेचना चाहते हैं या फिर हम सेल नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग इसको कैंसिल कर सकते हैं। हम यहाँ पे कोई भी दूसरा स्टॉक्स आपको यहाँ पे सेल करके दिखाते हैं। थोड़ा सा आपको यहाँ पे जैसे कि हम यहाँ पे कोई भी स्टॉक्स है, जैसे हम यहाँ पे विप्रो का शेयर है वो सेल करने वाले हैं, तो विप्रो वाले ऑप्शन पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने इसका फिलहाल जो प्राइस चल रहा है वो है सिक्स हंड्रेड वन रुपये के समथिंग चल रहा है। तो हम इसको यहाँ पे लिमिट प्राइस में बेचेंगे, लेकिन इसका जो लिमिट है वो थोड़ा सा आगे लगाएंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पे लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लिमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में हमारे को यहाँ पे जो लिमिट एंटर करना है six zero one point eighty enter कर देते हैं। उसके बाद में आपको स्वाइप टू सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हमने यहाँ पे स्वाइप टू सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, ओपन ऑर्डर में हमारे को दो ऑर्डर देखने को मिल जाते हैं। हमारे पास में जो फिलहाल इसका प्राइस चल रहा है विप्रो का, वो अभी आप यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि six hundred one point something इसका प्राइस चल रहा है। जैसे इसका प्राइस six hundred one point eighty आएगा, हमारा ऑर्डर है वो सक्सेसफुली सेल हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे कुछ ही देर हम वेट करते हैं। सो, जैसे ही आपका प्राइस आएगा ऑटोमेटिकली आपका शेयर है वो सेल हो जाएगा। यदि आपको प्राइस नहीं देखने को मिलता है लिमिट का प्राइस, तो आप उसको मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर उसको कैंसिल कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों यदि आपने इंट्राडे में कोई भी शेयर खरीदा है तो उसको भी आपको सेल करना है, तो आपको इंट्राडे वाले स्टॉक्स को पोजीशन में आना है और इसी तरीके से आपको स्टॉक्स को है वो सेल करना है। आपको इंट्राडे में भी एग्जिट का ऑप्शन देखने को मिलेगा और जैसे ही आपने सेलिंग का डैशबोर्ड देखा है इसी तरीके से आपको डैशबोर्ड देखने को मिलता है। इसमें आपको यहाँ पे मार्केट प्राइस का और लिमिट प्राइस का ऑप्शन देखने को मिलता है। ओनली फॉर दोस्तों आपको यहाँ पे जो एग्जिट करने के बाद में ये ऑप्शन है, यहाँ पे आपको लॉन्ग टर्म की बजाय आपको इंट्राडे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और आपको सेल कर देना है। आपका स्टॉक है वो इसी प्रकार से सेल हो जाएगा। सो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।